दोस्ता आप under 10,000 में low budget में आपको एक premium feature वाला smartphone चाहिए So दोस्तो ये वीडियो आपके लिए So दोस्तो मैं आज लेके रहा हूँ एक best smartphone जो कि under 10,000 में आपको एक premium quality का feature प्रोवाइड करता है इसके साथ ये जो phone है इसका feature के बारे में सुनके आप पुरेट के पुरी साख होने वाला है So दोस्तो आई आपको आपको प्राइस देखने को में लगा 10,000 बार्टी इसका जो storage बेगेरा की बात करें इसके जो operating system की बात करें सब कुछ आपको premium quality का देखने को मिलने वाला है So दोस्तो मैं हूँ प्यान आपको स्वरात करता हूँ हमारी चैनल वाईटी बिग्यान पर दोस्तो इस चैनल पर आप नहीं आए तो चैनल को जरूर subscribe करके all notification पर click किजिए क्योंकि आगे हम अगरे जितना भी फीचर में update आएगा आपको सबसे पहले notification मिल सके तो आईए बात करते हैं infinite heart 40i जो कि इसका price है 9,999 जो कि under 10,000 जो कि 21 February को इसका sell start होने वाला है फ्लिपकार पर तो दोस्तों इसका जो price की बात करूँ जो price है काफी best price है आपको तो पता है इसके साथ है इसका जो feature की बात करूँ color बगरा की बात करें तो इसमें आपको 4 color देखने को मिल जाता है पहरा है star pearl green दूसरा है plain blue तिसरा है horizon gold फोर्थ है star light black ये चार color देखने को मिल जाता है दूसरा variant के बात करें तो इसमें आपको 8GB RAM 256GB का storage देखने को मिल जाता है जो कि under 20,000 under 50,000 का अंदर ही ये storage आपको दूसरा brand के उपर देखने को मिल जाता है but 10,000 में infinix ने आपको provide कर रहा है 8GB RAM 256GB storage जो कि एक premium quality का feature होता है इसके साथ आपको जो कि 6.6 inch का HD display देखने को मिल जाता है जो कि front camera आपको 32MP back camera 50MP जो कि देखने को मिल जाता है 5000 में mega इसकी storage भी देखने को मिल जाता है इसके बारे में full details में बात करूँ तो इसमें आपको जो कि 32MP का crystal clear जो कि selfie देखने को मिल जाता है 50MP dual AI camera देखने को मिल जाता है जो कि dual camera setup है इसके साथ आपको starfall premium design IP53 rating देखने को मिल जाता है इसके साथ आपको 6.6 HD plus punch all display देखने को मिल जाता है with magic link दूसरा इसमें आपको जो कि XOC 13 operating system देखने को मिल जाता है side mounter fingerprint sensor security patch के लिए इसके साथ face unlock भी देखने को मिल जाता है इसके साथ 5000 mh battery है उसमें आपको 18 wire का fast charging देखने को मिल जाता है प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको initial T606 auto care processor देखने को मिल जाता है तो दोस्तो प्राइस की साथ से इसके जो feature है मेरे को काफी अच्छा लगा आप अभी सोच रहें कि यह 5G है यह 4G है बाद दोस्तो यह बताना चाहूंगा यह actual में एक 4G phone है 5G phone नहीं है तो दोस्तो जो की मेरे हिसाब से काफी best phone होने वाला है क्योंकि इतना काम प्राइस में आपको इतना premium quality feature प्रोवाइड कर रहा है तो मेरे हिसाब से जिनको under 10,000 में अभी का टाइम पर एक best smartphone चाहिए तो इस phone को आप choose कर सकता हो बढ़ जिननों सोचरे की gaming बगर आवे better experience लेने वाले हो तो इसमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि इसके जो processor है थोड़ा low processor है इसके देखने को मिल जाता है बट मैं मताना चाहूंगा price की साब से price compared to best processor है सो दोस्तों यह था जो की on in Phoenix hot 40i की बारी में review I hope आपको वीडियो आचा लगे तो लाइक कीजिए वीडियो कैसा लगा comment करिये इस तरह आशा नए नए अपडेट बाने के लिए हमारे चैनल वाई टीवी क्यान को सस्क्राइब कीजिए सो दोस्तार रहते हम फिल में लेंगा रटके नहीं इंटरस्टिंग टेग नूच के लिए तब तक के लिए गुडबाई टेक यार